सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel reaction के Superstar में। तो जी हाँ, मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई अपडेट लेके devara movie के बारे में, जो कि तेलुगु एक्शन ड्रामा मूवी है, बट फिक्र मत करिए, आपको हिंदी में भी मिल जाएगी। तो इस मूवी का जो मेन लीड कर रहे हैं वो jr ntr जी कर रहे हैं, जो कि ड्यूल रोल पेश करेंगे एज ए बाप और बेटे का। तो इसके साथ इनकी जो लव स्टोरी में मिलने वाली है वो आपको jhanvi kapoor, उनके साथ एज ए विलन मिलेंगे आपको हमारे नवाब खान saif ali khan जी। तो इस मूवी को डायरेक्ट किया है कोराटाला शिवाजी ने। कहा जा रहा है कि ये जो मूवी है पार्ट टू में आने वाली है, जो कि पार्ट वन अभी लॉन्च होने वाला है ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को। जी हाँ, इसी twenty of seven, twenty seven सितंबर को ये मूवी है जो रिलीज होने वाली है। और कहा जा रहा है कि ये मूवी बहुत ही बड़े लेवल की होने वाली है, जो कि स्क्रीन्स को आग लगाने वाली है। कल्कि जैसी बड़ी मूवी का ये सामना करेगी। तो ट्रिपल आर और कल्कि के बाद ये बहुत ही बड़ी मूवी हमें देखने को मिलेगी। और मिले भी क्यों ना, क्योंकि हमारे बहुत बड़े-बड़े स्टार ने, इस स्टार ने इस मूवी में काम किया है। हमारे नवाब खान भी दिखने वाले हैं और जैसे कि मैंने बताया jr ntr जी भी। और अगर हम बात करें तो ये जो मूवी है, अ, इसका जो वीएफएक्स और विजुअल क्रिएट करे गए हैं बहुत ही अच्छे लेवल पे क्रिएट करे गए हैं। और वो जो समुद्री एरिया में शूट हुआ है वो इस मूवी में जान डालने वाला है। तो लोगों की इस एक्सपेक्टेशन है 600 करोड़ से भी ज़्यादा, क्योंकि इस मूवी का जो पहले पार्ट का बजट है वो 300 करोड़ का है। तो लोगों की एक्सपेक्टेशंस भी बहुत ज़्यादा है, 600 करोड़ की या फिर उससे भी ज़्यादा। अगर ये मूवी इस लेवल तक नहीं पहुंच पाई तो बहुत बड़े, मतलब जो इस, इस मूवी के बहुत ज़्यादा फैंस है, बहुत बड़े-बड़े फैंस हैं, उनका दिल टूट जाएगा। बट मुझे नहीं लगता कि ये मूवी हमें निराश करेगी। बाकी इसको जो मूवी ने, मूवी ने डायरेक्ट किया है वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। इसके अलावा जब से इस मूवी का ट्रेलर लॉन्च हुआ है, इस मूवी की चर्चा जो है दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। तो पूरी उम्मीद करते हैं ये एक मूवी बहुत ही बड़े शान के साथ हमें ये जो अपना सब कुछ है रिप्रेजेंट, अच्छे सी एक्टिंग, अच्छी सी जो इसका बैकग्राउंड म्यूजिक है, अच्छा सा वीएफएक्स हमें जो है रिप्रेजेंट करे कि ये मूवी ट्रिपल आर और कल्कि तरह स्क्रीन पे आग लगाने वाली है। और, और इस मूवी में एक कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा सस्पेंस रखा गया है। सस्पेंस रखा भी क्यों ना जाए, अगर सस्पेंस ही नहीं होगा तो मज़ा ही नहीं होगा। जैसे बाहुबली में पार्ट वन बनाया था, उसका एक सस्पेंस रखा गया था, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, ऐसे ही कुछ एक ऐसा सस्पेंस इस मूवी में देखने को मिलेगा जो पता नहीं कितने सालों साल हमें वेट कराएगा। और वेट करना भी पड़ेगा क्योंकि ऐसी सस्पेंस वाली मूवी मुझे तो बहुत अच्छी लगती है। आप लोगों का मुझे comment करके बता सकते हो।
तो आशा करती हूँ आप सबको ये मेरा जो है रिव्यू, जो मेरा अपडेट है वो पसंद आया होगा। और आप प्लीज़ हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दो और आप लोगों को भी अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। बाकी आप मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।